Hi Bachcha welcome back to the channel Shipra Mishra. This is Shipra Mishra and I hope you guys are doing fine. तो आज हम जानने वाले हैं कि हम लोग किस तरीके से spotting error error spotting को क्रैक करें, किस तरीके से हम फुल मार्क्स लेकर आए spotting error error spotting में। आपको तो पता ही है कि ये एक ऐसा टॉपिक है जो सारे के सारे एंट्रेंस एग्जाम्स के अंदर आता है। तो अगर आप कोई भी एंट्रेंस एग्जाम, competitive exam लिख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। error spotting होता क्या है, आपको एक सेंटेंस दे दिया जाता है जिसे कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है। अब उनमें से पूछा जाता है कि कौन से पार्ट के अंदर एरर है। अब आपको या तो उस पार्ट में से या सारे पार्ट में से किसी पार्ट में एरर ढूंढना होता है। अगर आपको लगता है कि यहाँ पर एरर नहीं है तो आप लास्ट ऑप्शन जो कि होता है नो एरर वाला, उसको टिक करते हो। ये काफी आसान हो सकता है उन लोगों के लिए जिनके Grammar रूल्स काफी अच्छे हैं। सबसे बड़ा हर्डल जो आप लोगों के सामने यहाँ पर आता है वो ये है कि आखिरकार मैं एरर ढूंढूं कहाँ से। क्या स्पेलिंग के कोई मिस्टेक्स हो सकते हैं, क्या पंक्चुएशन में मिस्टेक्स हो सकते हैं, मतलब कोई ग्राउंड नहीं है यार, कोई स्टैंडर्ड नहीं है, ये समझ में नहीं आता कि एरर हो किस किस में सकता है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि in order to score full in error spotting हमें कहाँ कहाँ पे एरर ढूंढने हैं and that too with examples. तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं नंबर वन जो एरर आपको error spotting के क्वेश्चंस में देखने को मिलेगा वो है आर्टिकल का। आर्टिकल तो एकदम ऐसा टॉपिक है जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, ए एंड द एग्जैक्टली वही है। आर्टिकल का एरर बहुत ही कॉमनली आपको error spotting में देखने को मिल जाएगा। आर्टिकल, आर्टिकल का मतलब ए एंड द होता है। आपको इसके लिए जानना जरूरी है कि ए एंड द कहाँ पर प्लेस करते हैं, तो रूल्स को हैंडी रखिएगा। एरर आपको कैसे देखने को मिलता है, एग्जाम्पल देखिए। My father does not go to the city on the foot, he goes there by train. अब यहाँ पे ऑन द फुट लिखा हुआ था, इस पार्ट में सेंटेंस की गलती है। ऑन द फुट की जगह ऑन फुट होना चाहिए। द एक ऐसा आर्टिकल है जो कि एक्चुअली इस्तेमाल किया जाता है किसी स्पेसिफिक चीज के बारे में बताने के लिए। इसका इस्तेमाल सिंगुलर और प्लूरल दोनों के साथ किया जाता है, यूजुअली नेम्स के आगे किया जाता है या किसी ऐसी चीज के लिए किया जाता है जो वन ऑफ इट्स काइंड हो। I think universal truth, scientific facts, इन सारी चीजों के आगे हम इसका नाम लेते हैं। न्यूज़पेपर के नाम हो गए, रिवर्स के नाम हो गए, वाटर बॉडीज के नाम हो गए, इन सब के आगे हम द लगाते हैं। द का इस्तेमाल आप जहां चाहो वहां नहीं लगा सकते हो। यस, द का इस्तेमाल ऐसी चीज के आगे भी लग सकता है जिसके बारे में बात पहले की जा चुकी हो। ऐसा कोई भी केस यहाँ पर नहीं है, तो बेफालतू द लगाने का कोई सेंस नहीं है। इसको करेक्ट करेंगे और ऑन द फुट की जगह हो जाएगा ऑन फुट। नेक्स्ट एरर आपको जो देखने को मिलेगा वो है नाउन और नंबर के अंदर। नाउन और नंबर के अंदर सबसे ज्यादा आपको एरर देखने को मिल सकते हैं। आपको इसको सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कॉर्ड भी आप समझ सकते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि नाउन की तो गलतियां होती हैं, नाउन और वर्ब कैसे एक दूसरे के साथ चलते हैं उसकी भी बहुत सारी गलतियां देखने को मिलती है। आमतौर पे नाउन और नंबर की गलती देखने को मिलती है। दैट मीन्स यहाँ पर या तो सिंगुलर की जगह प्लूरल किया हुआ है या प्लूरल की जगह सिंगुलर किया हुआ है। और पता है ये गलतियां हमें पकड़ में भी नहीं आती। जैसे कि ये बहुत बार मैं बच्चों को ये चीज देखती हूँ कि वो ओ, ओ, या वन ऑफ द के बाद में सीधा कोई सिंगुलर नाउन लगा देते हैं, कोई सिंगुलर वर्ड लगा देते हैं। ये सबसे बड़ी गलती है।
इस एग्जाम्पल को देखिए। It is said by some persons that one of the bank has started a new scheme of lending. One of the के साथ में हमेशा हम प्लूरल वर्ड लगाते हैं। वन ऑफ द मतलब पूरे झुंड में से एक। तो आप बैंक अगर एक ही है तो वन ऑफ द कैसे हो सकता है? तो आपको बताना है सारी बैंकों में से एक, इतनी सारी बैंकों में से एक, तो इसके लिए वन ऑफ द बैंक की जगह क्या होना चाहिए था, वन ऑफ द बैंक्स। सो ये नाउन और नंबर वाली गलती है जो कि आपको पकड़नी होती है। एंड तीसरा है आपका नाउन एंड द केस। आपको तो पता ही है कि नाउन तीन केसेस में अवेलेबल होता है, जैसे कि प्रोनाउन भी, subject, then we have object और पजेसिव। सेम चीज प्रोनाउन के साथ में भी होती है, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और पजेसिव। नाउन के अंदर आपको पता है ये एस जो होता है ना, अपॉस्ट्रोफी एस, ये सबसे ज्यादा तकलीफ देता है। हम लोग बहुत बार इस अपॉस्ट्रोफी एस का मतलब और इसे कहाँ पे प्लेस करना चाहिए भूल ही जाते हैं। यहाँ पर इस केस को स्टडी कीजिए। A friend of yours phoned and wants you to call her. ये योर्स बहुत ही कॉमन मिस्टेक है जो हम कमिट करते हैं। आपको पता है यहाँ पे आपको योर के आगे अपॉस्ट्रोफी एस लगाने की जरूरत नहीं है, ये योर्स है, ये योर्स है, योर के आगे अपॉस्ट्रोफी ना लगा के योर्स लगेगा बिना अपॉस्ट्रोफी एस वाला। ये वही योर्स है जो कि हम लेटर में नीचे साइन करते वक्त भी लिखते हैं और ये गलती हम लेटर के अंदर भी करते हैं। तो अपॉस्ट्रोफी एस को कहाँ लगाना चाहिए? अपॉस्ट्रोफी एस को आप तब लगाते हो जब आप किसी नाउन का पोजेशन सिखाते हो। जब नाउन सिंगुलर होता है तो अपॉस्ट्रोफी और एस लगता है, जब नाउन खुद प्लूरल होता है और एस से एंड होता है तो सिर्फ अपॉस्ट्रोफी लगता है। ऐसे वर्ड्स जो कि एस से एंड होते हैं उनके बाद में अपॉस्ट्रोफी लगता है, चाहे वो किसी का भी नाम भी क्यों ना हो। सो ये कुछ ऐसे कॉमन रूल्स हैं जो आपको ध्यान में रखने चाहिए। यहाँ पे योर्स जो है वो प्रोनाउन की प्लेस पे था, इसके लिए योर के आगे अपॉस्ट्रोफी एस लगाने की बजाय योर्स लिखा। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट, uh, जो जिसमें आपको एरर देखने को मिलता है वो है pronoun. Myself and Mukesh will take care of the function on Monday. आपको पता ही है प्रोनाउन वाले वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया था कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस कभी भी सब्जेक्ट की पोजीशन पे नहीं रखते, इसीलिए my self तो यहाँ पर आएगा ही नहीं। दूसरी बात हमने ये भी देखा था जब डिफरेंट डिफरेंट प्रोनाउंस का इस्तेमाल एक ही सेंटेंस के अंदर किया जाता है तो टू थ्री वन वाला थियोरी लगता है। दैट मीन्स पहले सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन, फिर फर्स्ट पर्सन आएगा। That is why myself and Mukesh को मैं रीराइट करूंगी मुकेश एंड आई के जैसे। सो, मेरा जो सेंटेंस है वो बन जाएगा Mukesh and I will take care of the function on Monday. Next जो बहुत ही कॉमन, uh, एरर आपको देखने को मिलता है वो है एडजेक्टिव का। जैसे कि ये वाला अगर हम लोग एग्जाम्पल देखें, your new dress is prettier and attractive than mine.
एडजेक्टिव का एक रूल है जो कि ये कहता है कि जब किसी एक ही नाउन को दो एडजेक्टिव्स डिफाइन कर रहे हो तो दोनों एडजेक्टिव्स की डिग्री सेम होनी चाहिए। मतलब अगर दोनों पॉजिटिव में है, एक पॉजिटिव में है तो दूसरा भी पॉजिटिव में होना चाहिए, एक कंपेरेटिव है तो दूसरा भी कंपेरेटिव होना चाहिए, एक सुपरलेटिव है तो दूसरा भी सुपरलेटिव होना चाहिए। तो यहाँ पे जब एक प्रिटियर कंपेरेटिव डिग्री के अंदर है तो अट्रैक्टिव भी कंपेरेटिव डिग्री के अंदर होना चाहिए था। इसके लिए अट्रैक्टिव में गलती है, अट्रैक्टिव को रीराइट करेंगे मोर अट्रैक्टिव। करेक्ट सेंटेंस बनेगा your new dress is prettier and more attractive than mine. Sixth आपका जो एरर आपको देखने को मिल सकता है वो टाइम और टेंस का एरर होता है। ये बहुत ही कॉमन एरर है जो आपको देखने को मिलेगा। कभी प्रेजेंट की जगह पास्ट यूज किया है, पास्ट की जगह फ्यूचर यूज किया है, बहुत ही कॉमन है जो आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि इस सेंटेंस के अंदर All of a sudden Anjani remembered that he has not locked the office. आपको तो पता ही है कि इस क्लॉज के अंदर अंजनी रिमेंबर्ड है, दैट मीन्स ये वाला जो क्लॉज है ये पास्ट में है, तो फिर यहाँ पर ये प्रेजेंट में कैसे हो सकता है? जब अंजनी रिमेंबर्ड पास्ट में है तो यहाँ पर ये प्रेजेंट में नहीं होगा, इसे भी मुझे पास्ट में करना पड़ेगा। सो सेंटेंस क्या बनेगा? All of a sudden Anjani remembered that he had not locked the office. Alignment clauses का होना जरूरी है, जब सेंटेंस पास्ट में चल रहा है तो आई मेक श्योर कि सेंटेंस पास्ट में ही चले। नेक्स्ट हमारा जो एरर uh, हो सकता है वो आपको देखने को मिलेगा एडवर्ब में। He walked quick so that he would not be late. आपको पता है क्विक जो है वो एक्चुअली एक एडजेक्टिव है, जबकि क्विकली जो है वो एडवर्ब है। एडजेक्टिव तो नाउन को डिफाइन करने के काम आते हैं, राइट? एडजेक्टिव कभी भी वर्ब को डिफाइन नहीं करते। और यहाँ पे तो क्विक वॉक्ड के बाद लिखा है, दैट मीन्स यहाँ पे क्विकली होना चाहिए, एडवर्ब होना चाहिए, ना कि एडजेक्टिव। सो सेंटेंस बनना चाहिए he walked quickly so that he would not be late. Next आपके लिए है प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन की गलती बहुत ही कॉमन गलती होती है जो कि देखने को मिलती है। If you don't submit the report in the next two days all of us will be punished. होता था ना एग्जाम, मतलब ऐसे स्कूल में टीचर ऐसे आ, किसी एक को तो पनिशमेंट दे देती थी और बोलती थी जब तक ये सबमिट नहीं करेगा तब तक ये नहीं होगा वो नहीं होगा। एग्जैक्टली वैसा ही है। फर्क इतना है कि जब आपको डेडलाइन दे दी जाती है तो उस डेडलाइन के दौरान को बताने के लिए आप विद इन का इस्तेमाल करते हो। That means before the deadline, time के एंड होने से पहले वाले पीरियड को दिखाने के लिए विद इन का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि वो डेडलाइन उस एंड ऑफ द पीरियड को दिखाने के लिए इन का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पे इन जो है वो गलत रहेगा, इसकी जगह क्या होना चाहिए, विद इन होना चाहिए। If you don't submit the report within two days, within next two days all of us will be punished. Last error जो आपको देखने को मिलता है वो है कंजंक्शन का। कंजंक्शन जो होते हैं इनका एरर ऐसा एरर होता है जो बहुत जल्दी पकड़ में भी नहीं आता। इसके लिए कंजंक्शन के रूल को तो एकदम घोल के पी जाओ। ये कहता है the driver was thrown out of the car and fortunately he was not hurt seriously. अब सुनने में तो बहुत सारे लोगों को ये सही लगेगा, पर आपको तो पता ही है कि एंड यहाँ पे जोड़ने का काम करता है दो कह सकते हैं सिमिलर तरीके के क्लॉजेस को यहाँ पर जबकि कॉन्ट्रास्ट राइज हो रहा है, आपको पता है पहले वाला क्लॉज कह रहा है कि ड्राइवर जो है उसको वो कार से फिक गया था, और दूसरा वाला क्लॉज कह रहा है शुक्र है उसे ज्यादा नहीं लगी। दोनों ही कॉन्ट्रास्ट है। एड का इस्तेमाल यहाँ पर किया जा, कैसे किया जा सकता है, तो इसकी जगह पे बट होना चाहिए, क्योंकि बट का इस्तेमाल कॉन्ट्रास्ट दिखाने के लिए किया जाता है। ये नौ ऐसे कॉमन कंजंक्शंस हैं जो कि आपको, नौ ये ऐसे कॉमन एरर्स हैं जो कि आपको देखने को मिलते हैं error spotting या spotting error में। ये आप जब भी कोई भी सेंटेंस देखते हैं आप इन्हें स्पॉट करने की कोशिश कीजिए, आपके आंसर्स बहुत जल्दी आने लगेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या मैं नौ के नौ पॉइंट्स को स्पॉट करूं, इतना बड़ा तो कभी-कभी सेंटेंस भी नहीं आता। आपको ये करना है, ये आपका होमवर्क है कि ये नौ जो मैंने आपको एरर्स बताए हैं, इन नौ एरर्स से आप कुछ ऐसा वर्ड क्रिएट कीजिए जिस वर्ड की मदद से आप ये नौ के नौ एरर्स को याद रख सके। जैसे ही आपको ये नौ के नौ वर्ड्स याद हो जाते हैं तो उसके बाद में एरर्स याद हो जाते हैं तो उसके बाद में काफी आसान हो जाएगा किसी भी सेंटेंस को देख के क्विकली चेक करना कि आर्टिकल, नाउन, नाउन के केसेस, प्रोनाउन, प्रेपोजिशन, ये सब कुछ अपनी जगह पर है या नहीं। जैसे ही आप वो कंफर्म कर लेंगे कि सारी चीजें अपनी जगह पे, आप नो एरर पे एकदम बिंदास स्टिक कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपके काम आया होगा और error spotting आपके लिए आसान हुई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, अपने फ्रेंड्स के साथ सब शेयर, शेयर करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। I will see you in the next one. Bye bye.